हेलो तो स्वागत है आप सबका teamS4win के यूट्यूब चैनल पर। तो I hope आप काफ़ी अच्छे हैं, काफ़ी अच्छे विन भी कर रहे होंगे। तो इस पर्टिकुलर वीडियो में देखो बात करने वाले अपना जो आज के लिए मैच रहेगा एलपीएल का, दो चार दिन के ब्रेक के बाद में वापस से स्टार्ट हो रही होगी। तो लग, यहाँ से रहेगा भाई लंका प्रीमियर लीग का मैच किस किस के बीच में। एक तरफ आपको देखने को मिलेगी यहाँ से बी लव कैंडी और दूसरी तरफ रहने वाले डम्बुला ओरा की टीम। अब कैसे कुछ इन दोनों टीम्स के बीच में प्लेइंग इलेवन है, कौन से इंपॉर्टेंट प्लेयर आते हैं, सारी चीज़ें डिस्कस करने वाले हैं। तो वीडियो को आखिर तक देखना और साथ साथ वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर करना, चैनल को सब्सक्राइब अगर आप नहीं किया हुआ है तो फटाफट से चैनल को भी सब्सक्राइब कर लो। ठीक है, बात करते हैं देखो अपने मैच की, बट उससे पहले एक और चीज़ है कि Telegram Channel भी ज्वाइन कर लेना। ठीक है, डिस्क्रिप्शन में लिंक है, फर्स्ट कमेंट में भी मिल जाए, क्योंकि काफ़ी सारी इंपॉर्टेंट अपडेट्स है जो सिर्फ आपको वहीं पर देखने को मिलती है, तो मिस नहीं करना है। ठीक है, बाकी तीन बजे है देखो इस मैच का डेडलाइन दिन में, क्योंकि आज के लिए डबल हेडर है। पल्लेकेले क्रिकेट स्टेडियम में जो मैच है वो खेला जाएगा। अब अगर मैं यहाँ के मैचेस की बात करूँ तो यहाँ पर हो चुके हैं भाई सत्रह मैचेस फ्रेंचाइजी क्रिकेट के, इवन इंटरनेशनल्स भी खेले गए हैं, बट जो फ्रेंचाइजी क्रिकेट खेले गए ना सत्रह खेले गए, ग्यारह बैटिंग फर्स्ट और यहाँ से छः मैचेस बैटिंग सेकंड ने जीते हैं। तो सीधा सीधा आपको एक चीज़ तो क्लियर यहाँ पर पता चल जाती है कि बैटिंग फर्स्ट करने वाली टीम कहीं ना कहीं यहाँ पर एडवांटेज में रहती है कि भाई वो एक अच्छा टोटल यहाँ पर बना दे और बाद में उसको डिफेंड कर ले। ठीक है, जैसे यहाँ पर 89 बनाए थे लास्ट ईयर जो हुआ था डम्बुला वाइकिंग्स या क्या नाम था इनका एक तो ना, आ, सब टीम्स ने नेम चेंज कर लिया क्योंकि यहाँ से। ठीक है, फिर भी डम्बुला की टीम थी 89 ऑल आउट हुए थे। कोलंबो यहाँ पर भाई इजीली चेज करके जीत गई क्योंकि क्योंकि इतना भी कोई कम टारगेट डिफेंड नहीं हो पाएगा। बट यहाँ पर 160 बने थे, ठीक है, जो कैंडी ने बनाए थे, और फिर यहाँ से जाफना ने वो टारगेट वो टारगेट को अचीव नहीं कर पाए थे और यहाँ से कैंडी की टीम डिफेंड करके विन कर गई थी। बट एक चीज़ आप देखोगे किसी किसी मैच में ही सिर्फ आपको स्पिनर्स के विकेट ज़्यादा देखने को मिल रहे हैं, वरना ये जो दो मैचेज है इसमें आपको यहाँ से देखने को मिलते हैं कि भाई पेसर्स को विकेट नहीं मिले हैं, इवन यहाँ पर भी तीन है और इस मैच में जाकर कहीं सात विकेट थे। ठीक है, तो यहाँ का ग्राउंड उतना ज़्यादा स्पिन फ्रेंडली नहीं रहता है, ये ध्यान ज़रूर रखना। बाकी ओवरऑल यहाँ पर 36 विकेट पेसर्स के हैं, 13 विकेट स्पिन के हैं, जिसमें फर्स्ट इनिंग में पेसर के 15 विकेट, सेकंड में ही 21 विकेट, स्पिन के फर्स्ट इनिंग में आगे जो विकेट आ गए सेकंड में तो फिर भी थोड़े से कम रहते हैं यहाँ पर। ठीक है, तो ये आ जाते हैं आज के लिए जो हमारे कुछ ग्राउंड की चीज़ें थी। अब आ जाते हैं अपनी कैंडी टीम के ऊपर जो प्लेइंग इलेवन रहेगी। ठीक है, कैंडी की टीम की, तो यहाँ से जो थानुका डोबारे और दिनेश चंडीमल उन्होंने लास्ट मैच में ओपन किया था। हालांकि मेरे को ये पार्टनरशिप कुछ ज़्यादा जमी नहीं। डबारे की तरफ से एक यहाँ पर एडवांटेज क्या रहता है कि वो बॉलिंग करा रहे हैं अभी के लिए, एक ओवर इवन इस मैच में भी इन्होंने डाला था, उससे पहले भी एक ओवर है, फिर यहाँ बीच में एक बार रन बनाए हैं, यहाँ थर्टी सेवन है जो काफ़ी पुराने हो चुके हैं, विकेट वगैरह भी उतने कंसिस्टेंटली नहीं निकाले। थानुका डबारे ना बैटिंग से ना बॉलिंग से किसी से भी कोई कंसिस्टेंट परफॉर्मेंस तो नहीं रहे हैं। उसके बाद में दिनेश चंडीमल इन्होंने भाई रिसेंट में ठीक ठाक से रन बना रखे हैं, अभी शुरुआत हालांकि इनकी उतनी अच्छी नहीं रही है। उसके बाद में यहाँ से कुशल मेंडिस आते हैं, इनके भी शुरुआत में बोलूँ कामिंदु मेंडिस आ रहे हैं, सॉरी कामिंदु मेंडिस आते हैं, कुछ ज़्यादा खास शुरुआत इनकी भी देखने को अभी तक मिली नहीं है। अब इनसे मैं एक डिसेंट सी परफॉर्मेंस की उम्मीद कर रहा था कि 20-25 रन साथ में एक विकेट ये निकाल कर देंगे, बट बॉलिंग एक ओवर से ज़्यादा ये नहीं करा रहे हैं, ठीक है। उसके बाद में यहाँ से एंजेलो मैथ्यूज़ आते हैं, इन्होंने पहले मैच में 25 बनाए, दूसरे में बनाए सिर्फ दो, बाकी बॉलिंग वगैरह कराई नहीं है। तो अगर रखना चाहो तो रख सकते हो, क्योंकि टॉप थ्री में से भी हम यहाँ से सिर्फ एक को ही रख रहे हैं, तो फिर उस केस में एंजेलो मैथ्यूज़ को रखना ऑब्वियसली इंपॉर्टेंट बन जाता है, ठीक है। बाकी उसके बाद में वानिंदु हसरंगा है जो इंपॉर्टेंट बनने वाले हैं, इन्होंने भी कुछ ज़्यादा खास करके दिखाया तो नहीं है दोनों मैचेस में, बट ऑब्वियसली इंपॉर्टेंट तो बनेंगे, रिस्क नहीं ले सकते हो आप इतना बड़ा इनको ड्रॉप करके, इवन सीवीसी भी कर सकते हो। उसके बाद में अशेन भंडारा है जिन्होंने एक मैच में बनाए हैं सत्ताईस, उससे पहले अगर हम परफॉर्मेंस की बात करें forty two, twenty four, thirty seven, forty का स्कोर इनकी तरफ से प्रीवियस मैचेस में भी देखने को मिला है। उसके बाद में यहाँ से आ जाते हैं आसिफ अली, ये बंदा सिंगल डिजिट स्कोर से ऊपर जाता ही कहाँ है। उसके बाद में यहाँ से आमिर जमाल है, इन्होंने एक विकेट निकाला। एंड then यहाँ से हसनैन आते हैं, दोनों ही मैच इनके ठीक रहे। उड़ाना मैं बोलूँगा एक मैच में तो बहुत बढ़िया किया, दूसरा गए विकेटलेस, तो इसीलिए मैं बोल रहा था कि उतना कंसिस्टेंट उड़ाना जो है नहीं है। यहाँ भी देखोगे तो तीन और एक विकेट लिया, उसके बाद में तीन मैच विकेटलेस है। अब यहाँ भी तीन विकेट वापस से निकाले, वापस से विकेटलेस है, तो अगर रखना चाहो तो रख लेना, बट ये ध्यान रखना कि उतना कंसिस्टेंट नहीं है, तो विकेट ना निकालने के भी हाई चांसेस हैं इनके। उसके बाद में यहाँ से मुजीब देखने को मिलते हैं, ये तो वैसे ही कुछ ज़्यादा खास नहीं कर पाए, बट I think आज के लिए क्या होगा कि अगर बैट अगर बॉलिंग फर्स्ट करती है टीम कैंडी, अगर बॉलिंग फर्स्ट करे तो उस केस में शायद मुजीब के विकेट निकालने के चांस बनेंगे, मतलब पहले बॉलिंग करते हुए, ठीक है। उसके बाद में अगर हम बात करते हैं इनके बॉलिंग कराएगा कौन कौन, क्योंकि ये तो जाती है इनकी जो प्रो प्लेइंग इलेवन आती है निकल कर, तो यहाँ से मुजीब है, उड़ाना है, हसनैन है, आमिर जमाल है, उसके बाद में यहाँ से वानिंदु हसरंगा है। तो कुल मिलाकर प्रॉपर ये पांच बॉलर हैं। अब दो बॉलर और यूज हो रहे हैं जो कि एक एक ओवर डाल रहे हैं दोनों ही मैच में, एक कामिंदु मेंडिस, एक यहाँ से थनुका डबारे, ठीक है। तो ये रहती है पूरी टीम। अब आ जाते हैं अपना नेक्स्ट निकल कर इनके बेंच प्लेयर के ऊपर। आपको पता है कि लंका प्रीमियर लीग का जो स्कोर है वो यहाँ से काफ़ी ज़्यादा बड़ा होता है, ठीक है। तो नुआन प्रदीप आपको देखने को मिलता है, डिसेंट बॉलर है, खिलाते हैं तो ट्राई कर सकते हो। फ़खर ज़मान ऑब्वियसली मैं बोलूँगा अगर खेलता है तो आपके लिए मस्ट पिक कंडीशन में ये रहेगा, ठीक है। अगर खेलता है तो बिल्कुल ले लेना। चमेरा भी, चमेरा का भी कुछ वैसा ही हाल है, इनकेस अगर खेलता है तो आपके लिए यहाँ से ये मस्ट पिक बनता है दोनों ही प्लेयर। उसके बाद मोहम्मद हैरिस, इनकेस अगर ये खेले तो अगर देख लेना, रिस्क लेते हो नहीं लेते हो, क्योंकि आपको पता है एक हिट और मिस टाइप है। अभी जो एशिया कप रहा था, जो इमर्जिंग एशिया कप हुआ, उसमें इन्होंने थोड़े बहुत रन बनाए थे। बाकी उससे पहले के जो टी ट्वेंटीज़ है पाकिस्तान लीग वाले, उसमें इन्होंने कुछ बीच में अच्छी पारियाँ खेली थी, बाकी वहाँ भी बाद में जाकर तो कहीं ना कहीं वो आउट ऑफ फॉर्म ही दिखे थे, ठीक है। बाकी सरफराज अहमद को एक मैच में खिलाया गया, सोलह इन्होंने बनाए थे, I think खिला सकते थे, टीम को एक थोड़ी स्टेबिलिटी ज़रूर प्रोवाइड करते हैं। बाकी उसके बाद में लसित अबेरत्ने रहेंगे, तीस अट्ठाईस उन्नीस ऐसा कुछ इनका स्कोर है। उसके बाद में यहाँ से आप।
प्रणा विथाना देखने को मिलते हैं आठ चौदह छप्पन आठ तीन, बीच में एक बार एक विकेट निकाला है, बाकी स्कोर भी सिर्फ एक ही देखने को मिलता है। तो ओवरऑल तो डिसेंट प्लेयर है, कुछ ज़्यादा खास लगा नहीं। Left hand bat left arm orthodox, ना तो बैट ना तो बैटिंग ही ना तो बॉलिंग ही, दोनों से ही कंसिस्टेंट नहीं रहे कि एक मैच में या एक मैच में परफॉर्म कर दिया हो। उसके बाद में आपको यहाँ से अविष्का थरिंडो देखने को मिलते हैं, जो कि भाई ठीक है, बना सकता है दस पंद्रह रन अगर खेलता है तो, उससे ज़्यादा की उम्मीद मेरे को इनसे रहेगी नहीं। बाकी अगर दो चार और बेंच प्लेयर है वो भी एक बार देख लेते हैं। अराची के रहेंगे इधर से, जो खेलते हैं तो मस्ट पिक बनेंगे, बैटिंग बॉलिंग क्योंकि दोनों कर सकते हैं। उसके बाद में चतुरंगा डी सिल्वा है, इनका भी मैं कुछ वैसा ही बोलूँगा, अगर ये खेलते हैं तो आपके लिए यहाँ से मस्ट पिक प्लेयर यहाँ बनने वाले हैं। उसके बाद में आपको यहाँ से मधुशंका देखने को मिलते हैं, राइट आर्म मीडियम प्लेयर, और अगर रिसेंट फॉर्म देखोगे तो बहुत गजब करा है यहाँ से मधुशंका का, ठीक है। अगर खेलता है तो जीएल में तो भाई ट्राई कर ही लेना, स्मॉल लीग में अगर जगह बन पाए तो ज़रूर रख लो। बाकी सेम चीज़ यहाँ से मैं बोलूँगा या थरुपति के लिए, जिन्होंने बॉलिंग भाई बहुत कमाल की की हुई है रिसेंट मैचेस में, तो अगर खेलते हैं तो जीएल के लिए आपके लिए ज़रूर पिक बनते हैं। तो देखो बेंच प्लेयर में क्या है कि आराचिगे और चतुरंगा डी सिल्वा खेले तो मस्ट पिक है, ये दोनों आपकी ग्रैंड लीग के टीम के लिए, ठीक है। वहीं पर यहाँ से भी आपके लिए दो प्लेयर बनते हैं, फ़खर ज़मान और चमीरा, जो इनकेस अगर आते हैं टीम में, खेलते हैं प्लेइंग इलेवन में, तो फिर आप उनके लिए मस्ट पिक रहोगे, ठीक है। मस्ट पिक है मतलब आपको टीम में रखने ही रखने अपनी फैंटेसी टीम में। अब आ जाते हैं अपनी दूसरी टीम के ऊपर, जो कि रहने वाली यहाँ से दाम्बुला ओरा की टीम। देखो यहाँ से अगर हम ओपनिंग की बात करें तो अविष्का फर्नांडो और यहाँ से कुशल मेंडिस कर रहे हैं ओपन। अब कुशल मेंडिस ने एक मैच में एक बनाया, अगले में बनाए भाई उनतीस रन, ज़्यादा बड़ी पारी तो नहीं खेली बट डिसेंट रन फिर भी बना गए थे इसके हिसाब से। अविष्का फर्नांडो भी लास्ट टू लास्ट मैच एक में एक रन पर आउट हुए थे और उसके बाद में इन्होंने यहाँ से 52 रन बनाए। अविष्का फर्नांडो का रिसेंट फॉर्म भी देखो तो कहीं ना कहीं वो अच्छा रहा है, ठीक है। इसीलिए मैं बोल रहा था कि एक मैच में एक पर आउट हो गया तो ज़्यादा जज मत करना कि भाई आ, पिछले मैच में फ्लॉप हो गया, इसमें भी नहीं रखना है। तो अविष्का फर्नांडो, कुशल मेंडिस दोनों को रख सकते हो इधर से, ज़्यादा दिक्कत भी नहीं होगी। धनंजय डी सिल्वा भी उसके साथ ही साथ मस्ट पिक बनते हैं, एज अ सीवीसी ऑप्शन भी रहेंगे। अब पिछले मैच में तो क्या इनकी बैटिंग आई नहीं, बाकी इन्होंने विकेट ज़रूर एक निकाला था, उससे पिछले मैच में तैंतालीस रन और एक विकेट रहा था। तो ओवरऑल बहुत बढ़िया प्लेयर आपके पास में धनंजय डी सिल्वा आ जाता है, जो आपकी स्मॉल लीग टीम के लिए सीवीसी ऑप्शन बनेगा, ठीक है। उसके बाद में कुशल परेरा है, ये आपको पता है कि अच्छा खासा हार्ड हिटर है, इससे बड़ी पारियां भी ये खेल सकता है और बढ़िया तरीके से खेल सकता है, ठीक है। आखिर तक मतलब नोट आउट जा सकता है, एक बड़ी इनिंग साठ सत्तर अस्सी नब्बे रन की खेलकर। तो बिल्कुल कुशल परेरा आपके लिए यहाँ से आई थिंक इंपॉर्टेंट बनता है। टॉप फोर को लोगे तो भी कोई दिक्कत नहीं है। बाद में समारा विक्रमा, एलेक्स रोस, ठीक है, नुआनिदु फर्न, रविंदु फर्नांडा फर्नांडो, इनको आप फिर मिस आउट कर सकते हो क्योंकि ये कुछ ज़्यादा खास देखने को मिलते नहीं है। तो यहाँ से टॉप फोर रख लेना, कोई ज़्यादा दिक्कत नहीं बनती है।
कुशल परेरा आपके लिए यहाँ से मैं मानता हूँ मस्ट पिक है, जीएल के लिए सीवीसी भी कर सकते हो, क्योंकि बड़ी पारी भी खेल सकता है, अच्छा खासा हार्ड हिटर है, अच्छे छक्के मार लेता है। बाकी समारा विक्रमा है, अब टॉप फोर ले रहे हो तो समारा विक्रमा की फिर जगह बननी नहीं चाहिए अपनी फैंटेसी टीम में तो, बट अगर टॉप फोर में से किसी के ऊपर आप रिस्क ले रहे हो लाइक अविष्का के ऊपर या कुशल परेरा के ऊपर, तो उस केस में आप सदीरा समारा विक्रमा को रख सकते हो। बट I don't think कि पांचवें नंबर पर सदीरा भी बहुत ज़्यादा कोई अच्छा खासा कर पाएंगे। बाकी एलेक्स रोस है, एक मैच में बैटिंग आई थी, थर्टी नाइन बना दिए थे। अब इनका वैसा ही कुछ हाल रहता है कि भाई मौका मिल गया तो बना दिए रन, अदरवाइज आपको जल्दी आउट होते हुए बहुत बार दिखेंगे। उसके बाद में आते हैं रविंदु फर्नांडो, इन्होंने कुछ दोनों ही मैच में कुछ ज़्यादा खास नहीं किया, एक में तेरह रन एक ओवर डाला, उससे अगले मैच में भी सिर्फ एक ही ओवर इनसे डलवाया गया था। बाकी यहाँ से हिडन कर आते हैं। अब देखो इसके लिए याद होगा एक बात बोली थी, बिग बैश का खिलाड़ी उतना कुछ खास करता नहीं है, एक विकेट जरूर निकाला, उससे पहले बीस रन जीरो विकेट थे, और उससे पहले भी अगर हम रिसेंट फॉर्म देखें तो कुछ ज़्यादा खास यहाँ से हेडन कर का रहा नहीं है। But to be safe choice, ठीक है, टू बी सेफर साइड आप इनको लेकर चल सकते हो। उसके बाद में यहाँ से एस दहानी आते हैं, भाई विकेट वगैरह दहानी ने बढ़िया निकाल रखे हैं रिसेंट में, एक दो मैच विकेट लेस जरूर, बट अच्छे विकेट निकाले हैं। Binura Fernando left arm pacer, ये नई बॉल से दिक्कतें दे सकते हैं सामने वाले खिलाड़ियों को। रिसेंट भी मैं बोलूँगा अगर एक दो मैचेस इनके छोड़ दिए जाए तो भाई अच्छा खासा परफॉर्मेंस इनका रिसेंट मैचेस में रहा है, ठीक है। यही परफॉर्मेंस देखकर तो इनको इंटरनेशनल टीम में शामिल किया गया था श्रीलंका की। बाकी उसके बाद में यहाँ से जय विक्रमा देखने को मिलते हैं, लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स, अब कुछ ज़्यादा खास विकेट जय विक्रमा निकाले नहीं है पिछले चार मैच तो मैं बोलूँगा कि इनके बिल्कुल ही विकेट लेस है, चार मैच या तीन मैच, उससे पहले एक एक विकेट जरूर निकाल रहे थे। तो यह है डैम्बुला ओरा की तरफ से प्लेइंग इलेवन, स्क्रीनशॉट मैं बोलूँगा यहाँ से ले लेना। उसके बाद में आ जाते हैं अभी नेक्स्ट निकल कर यहाँ से भाई जो क्या रहेंगे हमारे बॉलर्स रहते हैं, ठीक है। जय विक्रमा, उसके बाद में बिनोरा फर्नांडो है, देन आपको यहाँ से शाहनवाज दहानी देखने को मिल जाता है, हेडन कर आपके लिए बॉलिंग करने वाला है, और उसके बाद में यहाँ से धनंजय डी सिल्वा। तो कुल मिलाकर ये पांच बॉलर यूज़ हो सकते हैं, बट उसमें भी फिर क्या है कि पार्ट टाइमर्स का एक एक ओवर का तड़का लगता है, तो उसमें क्या है कि यहाँ से रविंदु फर्नांडो रहेंगे, और अगर किसी और से बॉलिंग कराना चाहे तो अदरवाइज रविंदु फर्नांडो ही ठीक है, तो ये भाई बॉलिंग कर सकते हैं, ठीक है, एक दो ओवर की करा सकते हैं, चांस बनते हैं इस चीज़ के। बाकी अगर इनके बेंच प्लेयर की बात करें तो इनके पास में नूर अहमद है जिनको एक मैच खिलाया गया था, एक विकेट निकाला। बाकी मधुशन है इधर से जिन्होंने एक विकेट निकाला था। वेड 49, 78, 28, 13, 53, अब जगह है नहीं वेड को खिलाने के लिए, इसीलिए बाहर बैठे हैं। बाकी सेम चीज़ यहाँ से बेन मैकडरमट के साथ में कि जगह नहीं है खिलाने की, इसी वजह से बेन मैकडरमट यहाँ पर बाहर बैठे हुए हैं। एंड then आते हैं हमारे पास में यहाँ से मान्यलकर डी सिल्वा, ठीक ठाक ऑलराउंडर है, उनसे ज़्यादा बेहतर कौन बनता है, उनसे ज़्यादा बेहतर यहाँ से एडी सिंघे बनते हैं, जिन्होंने भाई बैटिंग नहीं तो बॉलिंग ही सही, किसी ना किसी चीज़ से तो अच्छा किया ही है। उसके अलावा यहाँ से फिर जेहान डैनियल रहते हैं, right hand batter, right arm medium है, ये भी ऑलराउंडर ही, बीच बीच में अच्छी इनिंग भी है। बाकी तो ओवरऑल तो मैं बोलूँगा कि ठीक ठाक सा परफॉर्मेंस रहा है, कभी बैटिंग से कर दिया कभी बॉलिंग से कर दिया, वो वाला काम है, ठीक है। बाकी इधर से नूर अहमद या फिर मैथ्यू वेड या बेन मैकडरमट, इनकेस अगर कोई भी खेलता है तो वो उनको आप टीम में रख सकते हो, ठीक है, ऑप्शन आपके पास में ज़रूर रहेगा। वहीं अगर दूसरे और बेंच प्लेयर्स की बात की जाए तो उसमें जनित लियानागे है, जिनका परफॉर्मेंस काफ़ी ज़्यादा बढ़िया रहा है रिसेंट में। इनकेस अगर खेलता है तो भाई आपके लिए डिफरेंशियल पिक भी बनेगा। जीएल में तो ट्राई करना ही करना है। दशुन हेमंता स्मॉल लीग में भी कर सकते हो, ठीक है। इनकेस अगर खेलेगा तो सचिन दया चला के है, डिसेंट ठीक ठाक सा ज़रूर रहा है, ठीक है। यहाँ पर देखोगे तो भाई बॉलिंग नहीं कराए थे बट 63 बना दिए थे। बाकी टाइम आपको इनकी तरफ से विकेट, एक एक विकेट तो एटलीस्ट देखने को मिल ही जाता है। हसन अली है, टी ट्वेंटी का फॉर्म मैं बोलूँगा हसन अली का बहुत ज़्यादा बढ़िया रहा है और सामने वाली टीम के लिए प्लेयर बैटल में भी कहीं ना कहीं बहुत ऊपर निकल कर आ जाते हैं। बाकी वना सॉरी वानुजा साहन है जिन्होंने विकेट वगैरह डिसेंट भाई निकाले हुए, एक एक विकेट तो है ही, बीच बीच में दो तीन पर भी है। उसके बाद में काविंदु पथिराने हैं, चार मैच में पांच विकेट है। देन यहाँ से ट्रेविन मैथ्यूज दो मैच में एक विकेट देखने को मिलता है। तो ये रहते हैं हमारे जो आज के लिए बेंच प्लेयर हैं, सब चीज़ें थी। बाकी अब आ जाते हैं एक बार प्लेयर बैटल के ऊपर। तो थनुका दोबारे जो है वो अगेंस्ट मधुशन यहाँ से नौ बॉल में दो बार आउट हो चुके हैं। मोहम्मद हैरिस अगेंस्ट हसन अली सत्रह बॉल में दो बार आउट हो चुके हैं और फ़खर जमान अगेंस्ट हसन अली चालीस बॉल में दो बार आउट हुए हैं और शाहनवाज दहानी ने भी इनको तेईस बॉल में यहाँ से दो बार आउट किया हुआ है। वहीं दूसरी टीम का देखते हैं तो धनंजय डी सिल्वा अगेंस्ट वानिंदु हसरंगा, भाई बड़ा बुरा हाल है यहाँ से, आठ बॉल में दो बार आउट हो चुके हैं मात्र दो रन बनाकर। और प्रदीप ने यहाँ से बीस बॉल में दो बार आउट किया तीस रन देकर, ठीक है। कुशल परेरा अगेंस्ट शमीरा यहाँ से सत्रह बॉल में दो बार आउट हो चुके हैं बट 200 प्लस के स्ट्राइक रेट में रन बनाए परेरा ने यहाँ से चमेरा के अगेंस्ट में। मैथ्यू वेड अगेंस्ट मुझे बाईस बॉल में छः बार आउट हो चुके हैं, छः तो नहीं यहाँ से मेरे ख्याल से ये दो बार आउट होगा, मे बी थोड़ा सा मिस टाइपिंग है, दो बार आउट हो चुके हैं। उसके बाद में अविष्का फर्नांडो है यहाँ से प्रदीप के अगेंस्ट में बाईस बॉल में दो बार आउट हो चुके हैं एंड सधीरा समारा विक्रमा बत्तीस बॉल में यहाँ से जो है दो बार आउट हो चुके हैं, दो बार आउट कर चुके आ, हो चुका है हसरंगा के अगेंस्ट में। तो देखो टीम की जब हम बात करते हैं तो फिर मैंने यहाँ से कुशल मेंडिस को अपना विकेट कीपर रखा है, ठीक है। उनसे ज़्यादा बेहतर ऑप्शन कोई है नहीं, ऑप्शन ज़रूर बनते हैं चंडीमल वगैरह लेने का, बट I don't think कि लेना उतना ज़रूर रहेगा। कुशल परेरा, अविष्का फर्नांडो और यहाँ से मैंने अशेन भंडारा को रखा है। अब अशेन भंडारा को लेने का रीज़न ये है कि बैटिंग में प्रमोट हो सकता है और इससे बेहतर ऑप्शन बैटिंग ऑप्शन में यहाँ से नहीं मिलता है, ठीक है, बैटर सेक्शन में। वहीं पर ऑलराउंडर्स में हसरंगा है, धनंजय डी सिल्वा, देन यहाँ से एंजेलो मैथ्यूज है, उसके बाद में शाहनवाज दहानी एंड देन हमारे पास में नूर अहमद रहेंगे, मोहम्मद हसनैन और उड़ाना को मैंने पिक किया हुआ है। Captain vice captain, captain Dhananjay D Silva से बेहतर कोई है नहीं। वाइस कैप्टन मैं हसरंगा के ऊपर वापस से रिस्क ले रहा हूँ। बाकी आप यहाँ से कुशल मेंडिस या फिर कुशल परेरा को भी ट्राई कर सकते हो। तो ये हो जाते हैं टीम एंड सब चीज़ें। बाकी अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो लाइक ज़रूर करना, चैनल को सब्सक्राइब अगर नहीं किया हुआ है तो फटाफट से वो भी कर लो। एंड बाकी ऑल द बेस्ट इस मैच के लिए। मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में बहुत ही ज़्यादा जल्द।